So hello guys last video में मैंने आपको बताया था कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स को किस तरीके से काउंट किया जाता है और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर हमें कोई भी डायग्राम दिया है तो उस डायग्राम में हमें नंबर ऑफ स्क्वायर्स को किस तरीके से काउंट करना है। सो, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो जल्दी से वीडियो को देखिए और अपने सभी दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ डायग्राम दिए हुए हैं। अब इन डायग्राम्स में हमें देखना है कि नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने होंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास दो कंडीशन जनरेट हो जाती हैं। एक कंडीशन हमारे पास ये है कि जब रो नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम इक्वल होते हैं। जैसे यहाँ पर नंबर ऑफ रोज कितनी है टू और नंबर ऑफ कॉलम भी कितने हैं टू। इसी तरीके से यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ रो कितनी है थ्री और नंबर ऑफ कॉलम कितने हैं थ्री। और यहाँ पर देखिए ये डायग्राम थोड़ा सा अलग है। तो पहले मैं आपको इन दोनों को डिस्क्राइब करूंगा, फिर उसके बाद मैं आपको इन्हें डिस्क्राइब करूंगा और इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूं। देखने में देखिए कितना टिपिकल लग रहा है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन होने वाला है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको प्रॉपर्टी बताऊंगा कि जिन क्वेश्चंस में number of rows and number of column दोनों इक्वल होते हैं उन क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करते हैं। तो देखिए इनकी भी हम इसी तरीके से नेमिंग करेंगे, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में ट्रायंगल्स में नेमिंग की थी उसी तरीके से हम इस वीडियो में भी इनकी नेमिंग करेंगे। तो देखिए ये इसको हमने लिखा वन और यहाँ पर लिखा हमने टू। तो ऐसी कंडीशन में जब आपको नंबर ऑफ स्क्वायर्स को काउंट करना हो तो आप यहाँ पर टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर इक्वल टू कर कर देखिए टू का स्क्वायर कितना होता है फोर और वन का स्क्वायर कितना होता है वन। तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर कितने हो गए हमारे पास फाइव। कितना इजी है। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन देखिए, इनकी भी हमने नेमिंग कर दी वन टू थ्री और यहाँ पर भी हम one two one two three. तो देखिए इसको हम किस तरीके से काउंट करेंगे। यहाँ पर हमने किया थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। तो देखिए थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है, वन का स्क्वायर वन होता है। तो टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर यहाँ पर कितने आ जाते हैं हमारे पास फोर्टीन। तो देखिए क्या ये सच में इतना टिपिकल है जितना आप लोग पहले सोच रहे थे? बिल्कुल नहीं। तो देखिए अब हम यहाँ पर काउंट करेंगे, इस वाले को काउंट करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी होने वाला है। थोड़ा सा टिपिकल लग रहा है देखने में। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये क्वेश्चन नंबर टू था, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था। तो देखिए सभी ध्यान से समझिएगा। अगर मैं सिर्फ इस वाले डायग्राम की बात करता हूँ, इस वाले पार्ट की बात करता हूँ, तो यहाँ से मुझे कितने ट्रायंगल मिल रहे हैं? देखिए ये वाला पार्ट बिल्कुल इस वाले पार्ट से मिल रहा है। तो यहाँ से मुझे कितने ट्रायंगल, कितने स्क्वायर मिल रहे हैं? यहाँ से मुझे स्क्वायर मिल रहे हैं फाइव।
और अगर मैं इस वाले बॉक्स की बात करता हूँ तो यहाँ से भी मुझे कितने स्क्वायर मिल जाएंगे, यहाँ से भी मुझे स्क्वायर मिलेंगे फाइव। और अगर मैं इस वाले बॉक्स की बात करता हूँ तो यहाँ से भी मुझे कितने नंबर ऑफ स्क्वायर्स मिलेंगे, यहाँ से भी मुझे मिलेंगे फाइव। और टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर कितने हो गए यहाँ पर फाइव। देखा कितनी ईजिली सॉल्व हो गया। तो देखिए अब मैं आपको बताता हूँ सेकंड कंडीशन क्या कहती है। सेकंड कंडीशन कहती है कि जब number of rows number of column के इक्वल हमारे पास ना हो, ठीक है। देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रोज जो है वो बिल्कुल भी इक्वल नहीं है। तो देखिए ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे, ये भी बहुत ईजी है, इसमें भी बिल्कुल भी कंफ्यूज होने वाली बिल्कुल भी जरा सी भी इतनी सी भी नीड नहीं है बिल्कुल भी कंफ्यूज होने के लिए। देखिए ये भी बहुत ज़्यादा ईजी होने वाले हैं। तो इनकी भी हमने क्या किया, नेमिंग किया, यहाँ पर लिखा वन वन टू थ्री और यहाँ पर भी हमने लिखा वन टू। देखिए ये वाली नेमिंग जो है वो हम यहाँ पर कर देते हैं वन टू और थ्री। तो देखिए किस तरीके से सॉल्यूशन निकलेगा। थ्री की टू में मल्टीप्लाई करिए, थ्री टू ज़ा कितना हो गया हमारे पास सिक्स, प्लस टू की वन से मल्टीप्लाई करेंगे, टू वन ज़ा टू। अब देखिए इस वन के लिए कोई वेरिएबल नहीं बचा मल्टीप्लाई करने के लिए, तो इसकी जब हम जीरो से करेंगे तो कितना आ जाएगा जीरो। तो इसीलिए यहाँ पर नंबर ऑफ स्क्वायर कितने हो गए, नंबर ऑफ स्क्वायर हो गए यहाँ पर एट। हो गया ना बहुत ही ईजिली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनकी भी नेमिंग कर देते हैं one two three, one two three four five. तो देखिए किस तरीके से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव की थ्री में करेंगे तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन, फोर की टू में करेंगे तो कितना हो जाएगा एट, थ्री की वन में करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री, और वन की टू की ज़ीरो में या वन की ज़ीरो में करेंगे तो बाकी तो सभी ज़ीरो आने वाले हैं। तो देखिए fifteen plus three eighteen, eighteen plus two twenty, twenty plus six कितना हो जाएगा हमारे पास twenty six, five eight thirteen, thirteen plus three six, one and one twenty six. तो टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर कितने आ जाएंगे हमारे पास यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स। इसी तरीके से देखिए हम इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे one two three four five, और यहाँ पर भी हम नेमिंग करेंगे one two three four five six. Six की मल्टीप्लाई किससे हो जाएगी फाइव से। देन टोटल नंबर ऑफ यहाँ पर कितने स्क्वायर आ गए हमारे पास थर्टी, फाइव की किससे मल्टीप्लाई होगी फोर से, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर की किससे मल्टीप्लाई होगी थ्री से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री की मल्टीप्लाई किससे होगी टू से, थ्री टू ज़ा सिक्स, और टू की मल्टीप्लाई किससे होगी वन से, टू वन ज़ा टू। तो देखिए यहाँ पर हम टोटल कर लेते हैं, four plus six equal to ten, zero one, one plus three four, four और two six plus one equal to seven. Total number of square यहाँ पर कितने आ गए हमारे पास सेवनटीन। तो देखिए कितना इजी कॉन्सेप्ट था और उम्मीद करता हूँ कि आगे आप किसी भी तरीके की कोई मिस्टेक नंबर ऑफ स्क्वायर्स को काउंट करने में नहीं करने वाले। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, आपको सब कुछ इजीली समझ आ गया, तो जल्दी से चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कर भी दो यार, सब्सक्राइब तो कर ही दीजिए और अपने दो चार फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिए ताकि चैनल को और ज़्यादा लाइक्स मिले और चैनल को सब्सक्राइबर मिले। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल।